BJP की लहर अब धीमी पड़ती नजर आ रही है और कांग्रेस मजबूत होती जा रही है। ये देखने को मिला पंचायत समिति चुनाव के नतीजों में, जहां BJP अपने ही गढ़ में कांग्रेस से पिछड़ गई और इस हार ने BJP को करारा झटका दिया। क्या रहे नतीजे और क्या है कांग्रेस की जीत की वजह, देखिए रिपोर्ट में।
Bharat Jodo Yatra से कांग्रेस मजबूत हो रही है, जो BJP की टेंशन बढ़ा रहा है। यात्रा का काफिला जिस तरह से हर दिन बढ़ता जा रहा है, उसे देखकर पता चलता है कि ये यात्रा कांग्रेस के लिए संजीवनी के तौर पर काम करेगी और इसका छोटा सा नमूना दिखाई दिया नागपुर में, जहां पंचायत समिति के चुनाव में कांग्रेस ने BJP को चारों खाने चित्त कर दिया। Maharashtra के नागपुर जिले में पंचायत समिति के अध्यक्षों और उपाध्यक्षों के पद पर हुए चुनाव के नतीजों में भारतीय जनता पार्टी को करारा झटका लगा है। कांग्रेस पार्टी ने पंचायत समिति की अधिकांश सीटों पर जीत हासिल की है। मिली जानकारी के मुताबिक भाजपा पंचायत समिति के अध्यक्ष का एक भी पद नहीं जीत सकी। वो इन चुनावों में उपाध्यक्ष की केवल 3 सीटें हासिल करने में सफल रही। कांग्रेस ने जिले में अध्यक्ष के 13 में से 9 और उपाध्यक्ष के 13 में से 8 पदों पर जीत हासिल की है। ऐसे में इस हार को BJP के लिए करारे झटके के तौर पर और कांग्रेस के लिए उम्मीद की किरण के तौर पर देखा जा रहा है। वहीं नतीजे आने के बाद Maharashtra के पूर्व मंत्री और कांग्रेस ग्रामीण इकाई के प्रमुख राजेंद्र मुलक ने कहा कि पंचायत समिति के नतीजों ने भाजपा कैडर को निराश कर दिया है, क्योंकि पार्टी को RSS और वरिष्ठ नेताओं Nitin Gadkari, देवेंद्र फडणवीस और चंद्रशेखर बावनकुले के घरेलू मैदान पर हार का सामना करना पड़ा है। कांग्रेस नेता ने कहा कि जीत और हार होती रहती है, लेकिन जिस तरह से वो हारे हैं उससे पता चलता है कि जिले में भाजपा कैडर की कोई पकड़ नहीं है। dblive ki report.